हेलो हाय फ्रेंड्स, मैं सरिता और आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है। आज मैं आपके साथ मैंगो शॉर्ट्स की रेसिपी शेयर करूँगी। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और इजी रेसिपी है बनाना। अगर आपके घर पे अचानक मेहमान आए तो आप ये डेजर्ट बना के उन्हें खिलाएँ और ये बहुत ज़्यादा आसानी से और दो तीन इंग्रेडिएंट में आसानी से घर पे बन सकता है और बहुत इजी रेसिपी है। यहाँ पे मैंने दो ओरियो का पैकेट लिया दस रुपये वाला। अब इसको एक जार में बिस्किट ले लेंगे। बिस्किट को तोड़ के डालेंगे ताकि पाउडर बनने में आसानी हो। अब इसे पीस लेंगे मिक्सर में। अच्छे से पीसने के बाद हमारा पाउडर बन के तैयार है। अब दो आम लिया है मैंने, इसे छील के अच्छी तरीके से काट लिया है। काटने के बाद इसको हम मिक्सचर जार में लेंगे। पीसते समय ध्यान रखिए, अगर आपका आम खट्टा है तो इसमें
चार चम्मच शक्कर लेंगे और अगर मीठा है तो स्किप कर दें या शक्कर कम लें। अब ब्रेड के स्लाइसेस ले लेंगे, उसका ब्राउन पार्ट कट करके वाइट पार्ट को मिक्सर जार में पीस लेंगे और mango puree में अच्छी तरीके से मिला लेंगे, मिक्स कर देंगे। हमारा mango puree और ब्रेड अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे हम सर्व करेंगे। सर्व करने से पहले एक हम सर्विंग ग्लास लेंगे, उसमें सबसे पहले हम बिस्किट का लेयर लगाएँगे जो हमने पाउडर बनाया था। अब उसके ऊपर हम ब्रेड और मैंगो का जो प्यूरी बनाए थे वो ले लेंगे। उसको अच्छे से सेट करने के बाद हम Sewai ले लेंगे। Sewai बहुत ज़्यादा क्रंची टेस्ट देता है और खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर इसके ऊपर हम बिस्किट का एक और लेयर लगा देंगे, इसे भी अच्छे से सेट कर लेंगे और इसके ऊपर लास्ट हम mango puree लगाएँगे और इसके ऊपर बिस्किट और Sewai से गार्निश कर लेंगे, थोड़ा डेकोरेशन कर लेंगे और हमारा मैंगो शॉर्ट्स रेडी है। इसी तरीके से मैंने दो ग्लास बनाया है, इसे ज़रूर बनाएँ, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। इसे आप फ्रिज में भी 10-15 मिनट रख के फिर उसके बाद खाएं, ये उस तभी भी बहुत अच्छा लगेगा। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताएं। मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलें। Thank you so much मेरा वीडियो देखने के लिए।